किसी भी वेक्ति के ब्लड में जब शुगर की मात्रा बढ़ जाती है तो उस इस्थिती को डाइबिटीज करते हैं ये एक जीवन शैली से जुड़ा रोग है जो शरीर के कई अंगों जैसे की आखों, किडनी और दमाग तक को प्रभावत करता है इस बीमारी के कारण मरीजों के शरीर में परियाप्त मात्रा में इंसुलन का उत्पादन नहीं हो पाता है जी हां मधू में हैं, रोग के कई प्रकार होते हैं, जिसमें से डाइबिटीज टाइब टू सबसे एहम है स्वास्त, विशेशग्यों के अनुसारस बिमारी को जड़ से खत्म करना लगभग असंभव है हाला कि अपनी डाइट एवं डेली रुटीन को बहतर करके लोग इससे होने वाले असर को कम कर सकते हैं जी हां कई खाग पदार्थ शरीर में बलड शुगर को काबू रखने में मददगार साबित होती है जी हां तो आज हम आपको बताएंगे कि इसके क्या फाइदे हैं और मरीजों को कैसे इसका सेवन करना चाहिए जी हां एक अध्यन के मताबिक सीमित मात्रा में ताजे प्याज का सेवन टाइप टीज टाइप वन और टाइप टू के मरीजों के लिए लाबदायक होगा जी हां इसे बलड मलू कोस के अस्तर को काबू रखने में मदद मिलती है यह सरीर में इंशिलिन की मात्रा बढ़ाने में मदद करता है साथ ही इसमें डिटॉक्सिफाइंग तत्वे भी होते हैं जो शरीर से विशेले पदार्थों को बाहर निकालने का कारे करती है जी हां डॉक्टर्स मदू में हिरोग्यों को अपनी डाइट में उन खाग पदार्थों को शामिल करने की सलाह देते हैं जिनका ग्लाइसमिक इंडेक्स यानी जी आई कम होता है प्याज की जी आई भी बेहत कम होती है ऐसे में इसका सेवन करना काफी लाब धायक हो सकता है जी हां प्याज में फाइबर प्रुचूर मात्रा में मौजूद होते हैं जिसकी मदद से शरीर में खाना जल्दी डाइजेस्टिन नहीं होता है और ब्लड शुगर कंट्रोल रहता है जी हां इसके अलावा प्याज एक लो फार्ब फूट है जो मधू में रोगियों के लिए फाइदे मंद होता है साथ ही ये वजन को कम करने में मददगार है जिससे मोटाबा का खत्रा भी काफी कम हो जाता है जी हां तो आप भी प्याज का सेवन करना शुरू करतें जी हां आपको बता दें कि वीशेशग्यों का मानना है कि आप प्याज को सलाद में, सूप में, सबजी में या फिर किसी सैंडविच में डाल कर खा सकते हैं हाला कि अधिक्तम फाइदे के लिए हर सुभ है प्याज से बने इस डिटॉक्स ड्रिंक का सेवन उप्यूकत रहेगा जी हां हम आपको बता दे कि कैसे आप इस प्याज के ड्रिंक को बना सकते हैं जी हां कटे हुए आपको दो प्याज लेने हैं, पानी एक कप लेना है नीम्बू का रस एक चमच लेना है और सेंधा नमक चुटकी भर लेना है इसे ब्लेंडर में डाल कर ब्लेंड कर लें और बिना अच्छाने इसका सेवन करें ध्यान रखें कि इस ज्रिंग को सिमित मात्रा में ही पीना चाहिए जी हाँ तो आप भी प्याज के सेवन को अपने जीवन शैली में जरूर शामिल करें आपको फाइदा जल्द से जल्द मिलेगा जी हाँ तो और अपडेट्स के लिए जड़े रहे हैं हमारे साथ क्यूरेण ही आरविदा से सुर्भी की रिपोर्ट